माफी चाहूंगा आप लों से बहुत ही ये क्रूसियल जो दिन है आपके इसमें मैं दो दिन उपलब्द नहीं रहा और थोड़ा सा गरबढ हो गया जो भी स्टीडूल था लेकिन अभी फिर श्टार्ट होगा एशिया महादीप इस वीडियो में देखेंगे तेजी से एशिय महादीप में सबसे आदा इन्फॉर्मेशन्स हैं ठीक है और ये चुक कि अपना महादीप है हम लोग का महादीप है इसके बारे हम थोड़ा अच्छे पढ़ेंगे तो चले इस वीडियो में एशिया महादीप देखेंगे और जल्दी जल्दी समात करवाएंगे सभी महाद महादीपों को दक्षिन अमेरिका और आश्टिरा महादीप हम लोग ने पहले ही देख रखा है तो आईए एशिया महादीप देखते हैं एशिया महादीप की बात करें तो सभी सातों महादीपों में सबसे बड़ा शेथफल वाला महादीप है लगभग 30% शेथफल है पू पोटामिय सब्विता जो की दजला और फराद की नदियों पर की किनारों पर इस्ते थी जिसको सुमेरियन सब्विता भी कहते हैं ये सभी सब्विताएं एशिया में ही जनमली और एशिया से ही पूरे विश्व में सब्विताओं का ये करम बढ़ता रहा विकास होता रहा इसलिए सब्विताओं का पालना भी एशिया महादीब को कहते हैं। विश्वत रेखा, करक रेखा और आर्केटिक वृत ये तीन प्रमुख अक्षांस रेखाएं हैं जो एशिया महादीब से होकर गुजरती हैं। एशिया महादीब की सिमाओं की बात करें तो यूराल माउंटेन, यूराल परवत, यूराल परवत के नीचे कैस्पियन सागर, काकेसस परवत, बलैक सी और मेडिटेरियन सी, काला सागर और भूमादी सागर तो यूराल परवत के नीचे कैस्पियन सी, कैस्पियन सागर, काके काकेसस परवत काला सागर और मेडिटेरियन सी ये कालपनिक रेखा है जो यूरोप को एशिया महादीप से अलग करती है यूरोप महादीप और एशिया महादीप दोनों ही एक ही भूभाग है अलग अलग नहीं है इनको अलग करने के लिए कालपनिक रेखा मान ली गई है अफ्रीका और एशिया को डिवाइट करता है रेड सी ये लालसागर और स्वेजनहर तो जालसागर और स्वेजनहर अफ्रीका और एशिया के मध्ध बिभाजन रेखा बनाती है। इसी तरीके से इंडोनेशिया आप देख रहे हैं इंडोनेशिया दीप है इंडोनेशिया दीप समू पूर्वी दीप समू जी इसको कहते हैं ये 13,000 दीपों का एक समू है विश्व का सबसे बड़ा दीप नहीं है ध्यान लखेगा विश्व का सबसे बड़ा दीप ग्रीन ल नियोगिनिया का जो पूर्वी भाग है उसको पपुआ नियोगिनिया नियोगिनिया नियोगिनी दीप मेजते थे तो इस तरह से समझ सकते हैं ये नियोगिनिय दीप है इसका जो पूर्वी भाग है ये पपुआ नियोगिनिया महादीप में आता है जो आस्ट्रेलिया महाद जो न्यू गिनिया दीप है ये इंडोनेशिया दीप समू के अंतर गताता है अर्थात ये एशिया का हिस्सा है इस तरीके से पपुआ न्यू गिनिया दीप का जो विभाजन रेखा है ये एशिया और ओशीनिया महादीप का भी विभाजन रेखा है अब हम इसी तरीके से उत उत्तर इमेरिका महादीब और एशिया महादीब के मध्य विभाजान रेखा तयार करती है बेरिंग जलसंदी जो की रूस के पूरी भाग में कमचटका प्राइदीब है कमचटका प्राइदीब के पास चुकसी सागर और बेरिंग सी बेरिंग सागर और चुकसी सागर को ये बेरिंग जलसंदी एशिया महादीप और उत्तर अमेरिका महादीप के अस्तलखंडों को अलग करती है अर्थात एशिया महादीप और जो उत्तर अमेरिका महादीप है उसकी विवाजन रेखा कौन तियार करती है बेरिंग जलसंदी पांच ऐसे देश हैं जो यूरोप और एशिया दोनों विस्तारित हैं कौन-कौन से रूस, कजाकस्तान, जार्जिया, अजर्बेजान और तुर्की ये पांच ऐसे देश हैं जिनका विस्तार यूरोप में भी है एशिया में भी है यूराल परवत के साहरे रूस और कजाकस्तान काकेसस परवत के साहरे जार्जिया और अजर्बेजान और तुर्की का कुछ भाग दो प्रच्चत लगभग उरोप में है 98 प्रच्चत तुर्की एशियम पढ़ता है तुर्की का जो इस्तामबूल वाला हिस्सा है इस्ताम्बूल एशिया में भी है और यूरोप में भी पड़ता है इस्ताम्बूल जो नगर है प्रमुख नगर तुर्की का वो यूरोप और एशिया दोनों में उस विस्तारित है वो नगर उस ता भी है ध्यानक हैगा एशिया महादीप में विशो का सबसे वड़ा देश रसिया इस्तित है विशो का सबसे अधिक जनसंख्या वाला देश चाइना भी एशिया महादीप में हिस्तित है विश्व की सबसे उची परवतमाला हिमालयन या हिमालय परवतमाला ये भी कहां इस्थित है एशिया महादीप में इस्थित है हिमालय पे इस्थित माउंट एवरेस्ट दुनिया की सबसे उची चोटी भी एशिया महादीप में इस्थित है तो ये सभी तिबबत का पठार, तिबबत प्लेटू, दुनिया का सबसे बड़ा पठार, लगबग 2 लाग वर किलोमेटर में फैला, ये भी एशिया महादीप में इस्तित है, तिबबत के पठार के पास इस्तित, विश्व का सबसे उंचा पठार, पामीर का पठार, सिंगापुर भी एशिया माधीप में हिस्ते थे एशिया माधीप में कुल दस स्थल रुद देश हैं कौन कौन से ध्यान देजेगा सबसे बड़ा स्थल रुद एशिया माधीप का कजाकस्तान है दूसरे नमबर का सबसे बड़ा स्थल रुद देश अर्था स्थल रुद दे है अजर्बेजान तुर्कमेनिस्तान उजबेकिस्तान अफगानिस्तान तजाकिस्तान करगिस्तान सोरी अजर्बेजान नहीं है अजर्बेजान नहीं है अजर्बेजान नहीं सोरी तुर्कमेनिस्तान उजबेकिस्तान अफगानिस्तान कजाकिस्तान मंगूलिया ठीक है करगि पूर्व एशिया में इस्थित देश लाऊस एक मात्र दक्षिन पूर्वी एशियाई में एशिया छेतर में इस्थित देश है जो अस्थल रुद्ध है तो ये कुल दस देश हैं जो अस्थल रुद्ध हैं एशिया में इस्थित देश दुनिया की सबसे गहरी जील बैकाल प कैस्पियन सागर नाम जरूर है लेकिन ये है एक लेख ये चारो तरफ से भू अवस्थित है ये किसी समुद्री या समुद्र से या सागर से नहीं जुड़ा हुआ है तो सागर से जुड़ा हुआ होता तब ये सागर होता या किसी सी लेवल से जुड़ा होता महा सागर से पूर सागर रहा होगा लेकिन वर्तमान समय में जो इसकी पोजीसेन है वो एक झील की है न की सागर की एशिया भी मेर मे टीन प्रमुख प्रायदीप उस्थित। जो विश्व का सफ्यवडतव प्रायदीप है दूसरा यह दक्कन परवत के पूर में जो हिस्सा है, इसको साइवेरिया प्रदेश के रूप में जानते हैं, साइवेरिया शेत्य के रूप में जानते हैं, यहाँ पे तीन प्रमुखनदिया बहती हैं, तीन प्रमुखनदिया आपको दिख रहे होंगी, ओब, येंसी और लीना, ध्यान रखेग यूराल मौंटेन के पश्चिम में वोलगा नदी है यूराल परवत के पश्चिम में वोलगा नदी अर्थाद यूरोप में वोलगा नदी बैती है और ये कैस्पियन सागरम गरती है सबसे महत्मूर बाद सोरी कैस्पियन सागरम गरती है ये उत्तरी सागर में या आर्केटिक ओशन में नहीं गरती है ये बहुत पिन पॉइंट है इस पर प्रशना सकता है और कन्फ्यूज हो जाएंगे और एक प्रशना और आ सकता है कि वोलगा, ओब, येंसी और लीना इन में से कौन नदी यूरोब की नदी है तो इसमें से मात्र वोलगा नदी यूरोब की नदी है बाकि दीनों ओब, येंसी और लीना, एशिया ही नदी है मलब साइवेरिया इस हेत्र में बहते हैं और ये आर्केटिक ओशन में जाकर गिरती है समझाया? रूस की राजधानी मासको है जो की यूरोब में स्थित है इसलिए रूस का अध्यन हम यूरोब के मांचित के अध्यन में करेंगे जो की राजधानी मासको में है इसलिए हम रूस का संपूर अध्यन वो यूरोब के ही मांचित करेंगे एशिया महादीब पे हम मुख्यता एशियाई देशों की चर्चा करेंगे एशिया महादीब के उत्तर में आर्केटिक महासागर, दक्षिन महासागर और पूर दिशा में प्रशान्त महासागर इस्तित है नदियों की बात हम कर रहे हैं तो तीन नदियां आपने महत्पूर देखी, एक और महत्पूर नदी है, उस नदी का नाम आमूर नदी है, आमूर नदी ये रूस और चीन की बार्डर का निर्माड करती है, रूस और चीन की सीमा पे बहती है, तो आमूर नदी चीन और रूस की सीमा पे बहती है, और सी आफ अखोष्टक सागर में जाकर ये अपना जल गिलाती है ध्यान रहेगा आमूर नदी चीन और रूस की सीमा पर बहते हुए उसका सीमा निर्धान करते हुए सी आफ अखोष्टक में जाकर गिर जाती है तिब्बत के पठार से एशिया की बहुत ही महतपूर नदीया निकलती है जिनके बारे में आपको जानना बहुत आउशक है देखिए एक बात बताओं कि जो एशिया का पूरी भाग उसमें महतपूर नदीया बहुत कम ही है क्योंक कर उनके किनारे बसे सहर ठीक है तो उनके बारे हम पढ़ेंगे लेकिन जो एशिया के पूर्वी हिस्से में जो नदीया है वो ज्यादा महतपूर है वहां से प्रश्ण जाद आते हैं और यह ऐसी नदीया है जो किसी ने किसी देश की जीवन रेखाएं हैं वहां की पूर्वी एशिया में मेकांग डेल्टा छेतर है यह सभी बहुत महतपूर्ण हैं जीवन रेखाएं हैं इन सभी देशों जहां जहां जिस देश में बहती हैं तो आईए इनका अध्यान करते हैं प्लेट आफ तिबथ तिबथ के पठार से जो चीन में बहने वाली नदीया हैं वो प्रमुख नदियां दो हैं यलो रिवर और यांग जी या यांग टिक्सिक यांग रिवर ये सिर्फ चीन में ही बहती हैं तिबथ के पठार से निकल करके यलो रिवर या हांग हो नदी जिसको कहते हैं ये चीन के लोएस मैदान जिसका रंग मिट्टी का पीला होता जिसके करण इसको यलो रिवर भी कहा जाता है यलो रिवर पूरवी चीन सागर में जिस अस्थान पर अपना जल गिराती है यहां का पानी भी चुकि सागर है सागर में जहां पर पीला जल गिर रहा है पानी का रंग क्या हो जाएगा जल का रंग भी पीला हो जाएगा तो यह यहां पर बोहाई की खाड़ी, पोहाई की खाड़ी भी बोलते हैं, जहां पर हंगो नदी का जल गिरता है, वहां के पास का सागर पीले रंगा हो जाता है, इसलिए इसको यलो सी भी या पीला सागर रूप में भी जानते हैं, यह पूर्वी चीन सागर का ही एक भाग है, पू पूर्वी चीन सागर है। यलो सागर जो पीला सागर है उसमें अपना जल गिराती है ठीक है इसके बाद जो महत्पूर्ण नदी है तिबद के पठार से निकलने वाली है वो है मेकांग नदी सिर्फ चीन में नहीं बहती है चीन से निकल करके ये दक्षिण पूर्वी एशिया के पांच प्रमुख यह पांच प्रमुख देश कौन से हैं तो यह म्यामार ध्यान रखेगा म्यामार थाइलेंड एक सेकंड म्यामार थाइलेंड लाओस कमबोडिया और वियतनाम इन पांच देशों में चीन के लावा इन पांच दक्षिण पूर्वी एशियाई के देशों में ये मेकांग नदी के आर्थिक महत्व के कारण इसको दक्षिण पूर्वी एशिया का डेन्यूब या दक्षिण पूर्व एशिया का गंगा भी कहा जाता है पूछा जाएगा कि दक्षिण पूर्व एशिया का गंगा या दक्षिण पूर्व एशिया का डेन्यूब किसे कहा जाता है तो मेकांग नदी को कहा जाता है, ठीक है, और मेकांग नदी, इन सभी देशों से प्रवाइत होते हुए, साउचाइना सी, दक्षिन चीन सागर में, ये जाकर गिरती है, यहाँ पर डेल्टा बनाती है, इसका डेल्टा अभी प्रश्ण भी आया था, आपको पता है, कि कहाँ पर डेल्टा बनाती है, तो दक्षिन ये वियतनाम में अपना डेल्टा बनाती है, दक्षिन चीन सागर में गिरने वाली नदी है, हाला कि इसके मुहने को अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो ये सिर्फ इसका मुहाना कमबोडिया, सोरी, वियतनाम को ही नहीं टच कर रहा तो दक्षणी कमबोडिया तक इसका मुहाना विस्तित है यही कारण है कि कुछ लोगों ने इस प्रश्ण को चैलेंज किया है एक और महत्पूर्ण नदी है यहाँ पर आपको असपष्ट दिख रहा होगा यह ज़्यादा असपष्ट है मांचित्र है यहाँ पर असपष्ट आप लोगों को दिख रहा होगा तो एक और नदी तिब्बत के पठार से निकलती है जिसका नाम सालवी नदी है सालवी नदी भी चीन से निकलती हुई सिर्फ मियामार में बहती है ये चीन के बाद सिर्फ मियामार में आती है और मियामार से होती हुई सालवी नदी ये बंगाल की खाड़ी में एक और छोटी सी खाड़ी है जिसको मर्तबान की खाड़ी कहते है मर्तबान की खाड़ी दियान लखेगा मर्तबान की खाड़ी में आकर गरती है मर्तबान की खाड़ी में एक और नदी गरती है जो सिर्फ म्यामार में ही बहने वाली नदी है और म्यामार की जीवन रेखा भी कहते हैं इस नदी को यह है इरावदी नदी इरावदी नदी इन पांच नदीों में जिसका हमने अभी जिक्र किया एक मात्रेसी नदी है जो तिब्बत के पठार से नहीं निकल रही है बलकि अराकान यूमा के पहाड से निकल रही है अराकान यूमा जो परवत है हिमाले कही जो पूर्वी विस्तार है वहां से निकल रही है ठीक है अराकान यूमा जो कि म्यामार और भारत की सीमा यू बनाता है वो यहां से निकल रही है इरावदी नदी और ये इरावदी नदी पूरी तरह से म्यामार भी बहते हुए बेयाब बंगाल में मरतबान की खाड़ी में जहां सालवी नदी गिर रही है वहाँ पे ये भी गिर रही है तो ध्यान रखेगा पांचो नदियों के बारे में तिबबत के पठार के पास ही मांसरोर जिल आप दिख रहे हैं ये राकस जिल है, बहुत महत्मूर जिल हैं नदियों के लिहाज से मांसरोर जिल के पास कुछ ग्लेसियर हैं, महत्पूर ग्लेसियर है इनी ग्लेशियरों में एक महत्पूर्ण ग्लेशियर इसका नाम सिंगी खंबाम ग्लेशियर है क्या नाम है सिंगी खंबाम ग्लेशियर यहां से सिंदु नदी जो की बहुत महत्पूर्ण नदी है तियासिक नदी है वो निकलती है सिंदु नदी अब पहले कश्मीर से होकर बैती थी अभी भारत का नया नक्षा है आप देख सकते हैं ये लेह जिला से होती होई लद्दाग से होती होई गिलगिट में एक महाखड बनाते हुए पाकिस्तान में प्रवेश करती है ठीक है ध्यान रहेगा तो लेह से होती होई पाकिस्तान में ये लद्दाग के लेह से होती होई पाकिस्तान में प्रवेश करती है उसके पहले गिलगिट नामकस्तान पे गार्ज का निर्माड करती है माखड का निर्माड करती है काबुल, खुर्रम, गोलम, गोमल ये सभी सुलिमान, शेणी जो की पाकिस्तान में स्थे थे वहाँ से निकले वाली नदिया हैं जो की इसकी सहयक नदिया हैं सिंदु की सहयक नदिया है वही लद्दाक में कुछ नदिया उनको पंचनत के नाम से जाना जाता है पंचनत के नाम से जाना जाता है जिनके बारे में जानना बहुत आउशक है यह पंचनत जो है पाकिस्तान के मीथन कोट नामकस्थान पे पाकिस्तान का मीथन कोट नामकस्थान है जहां पर ये सिंदु नदी से आकर मिल जाती है ये स्थान जो है जहां पर ये पंचनत जेलम, रावी, चानचेनाव, रावी, सतलज ठीक है ये सभी आकर मिल रही है सिंदु नदी से इस स्थान का नाम मिथन कोट है जो कि पाकिस्तान में है तो पूछेगा कि कहां पर पंचनत का जल प्राप्त करती ही सिंधु नदी तो मिथन कोट में प्राप्त करती ही पाकिस्तान में और यहां से होते हुए कराची के पूरू में, कराची जो शहर है पाकिस्तान का, उसके पूरू में अरब सागर में सिंदु नदी अपना जल गिराती है सिंदु नदी तंतर की जो प्रमुख नदियां है उसमें जो सबसे उत्री जहलम नदी है जेलनमदी पीर पंजाल सेड़ी के गिरिपाद से एक लेक है जिसको शेशनाग जील कहते हैं या वेरीनाग जहरना कहते हैं यहां से अपना जलसोत प्राप्त करते हुए बूलर जील जो शीनगर में स्थित है उसमें मिलते हुए यह पाकिस्तान को निकल जाती है और पाकिस्तान में जंग नमगस्तान में यह जंग नमगस्तान है जहां पे चेनाप से मिल जाती है तो चेनाप की मुक्त है सहायक नदी है बाद में यह अंततह यह सभी इधाराएं जाकर के कहां पर मैंने वदाया सिंदु में मिल जाती है इस जगा का नाम याद रखेगा पूछा नहीं है तो नए प्रश्ण में मेथन कोट नामकस्थान है पाकिस्तान में जहां पे सिंदु को पंचनत का जलपराप्त होता है तो जेलम की बात होई फिर चिनाब नदी जो की सिंदु की सबसे बड़ी सहाइक नदी है चिनाब नदी बड़ा लाचा दर्रा जो नामकस्थान पे मिलती है जिसके बाद इसका नाम चेनाब या चंद्रभागा भी इसको कहते हैं चेनाब हो जाता है रावी और व्यास का उद्गामस्थान रोहतांग दर्रा ही है रोहतांग दर्रे के पास से रावी नदी निकल करके पाकिस्तान में प्रवेश करती है भार ब्यास यह ब्यासकुन्द से हिमाच्राप्रदेश के र Hannah प्रदेश के रोहतांovan को से निकलती है और पंजाब के हरीके नामक अस्थान पे 17 नदी में मिल जाती है तो 17 नदी पे यहां हरीके नामक अस्थान पे अम्रिस्तर के दक्षिन में है यह हरी के नामकस्थान यहाँ पे सतलज नदी में मिल जाती है सतलज नदी यह मानसरोर के पास जो राचास्ताल जील है राकास्ताल जिसको कहते हैं जिसका निर्माड ऐसी मानता है कि रावन ने किया था यहां से निकल करके यह पूरी तरह से भारत को काटती है भारत के पहले और भारत के बाद भी अगर कोई नदी है तो सतलज नदी है पूरी तरह से भारत को विभाजित करती है थीक है तो भारत में यह सबसे पहले हिमाचल प्रदेश के बाद पंजाब में प्रवेश करती है औ प्रक्षस्टाल से कौन सी नदी निकलती सतलज नदी और भारत को क्रास करके ये पाकिस्तान betुर्वेस्ट करती है ठिक और सिंथ्धु से जाकरके कहांपर मिल जा रही है सिंदु नदी से किस नमगस्थान पर मिथन कोटनामगस्थान पे ये मिल जा रही सिंदुनदी से मांसरोर जील के पास ही चेमा यूंग डूंग ग्लेसियर है क्या नाम चेमा यूंग डूंग ग्लेसियर यहां से एक बहुत महत्पूर नदी ब्रमपूत नदी निकलती है मांसरोर जील के पास चेमा यूंग डूंग लेशियर से ब्रमपुत नदी जिसको चीन में जिसका महत्पूर्ण हिस्सा जो सबसे महत्पूर्ण भाग है चीन में इस्तित है ज्यादा तरिये इसका चीन में ही विस्तार है तो ब्रमपुत नदी को चीन में यारलूंग सांगपो के नाम से जानते हैं ये जो टैक्सियल मोड है भारत में जिसको जहां पर नामचा बरवा की पहड़ी है यहां पर ब्रमपुर नदी यूटन लेती है और यूटन लेने के बाद ये अरुनाचर प्रदेस में प्रवेश करती है अरुनाचर प्रदेस और असम दो ऐसे राज़े हैं भारत के जहां पर ये बहती है अरुनाचर प्रदेस में जब बहती है तो इसको दिहांग के नाम से जानते हैं ब्रमपुर के नाम से नहीं जानते हैं दिहांग कहते हैं अरुनाचर पदेश में ही दो प्रमुख नदियां दिबांग और लोहित ये इसकी सहाग नदियों के रूप में से मिलती है इसके बाद असम में प्रवेश करने के पहले एक नदी दीब बनाती है ये माजुली दीब जिसको बोलते है माजुली दीब विश्व का सबसे बड़ नदी दीब भी है दियान रखेगा उसके बाद असम में जब प्रवेश करती है तब इसको ब्रंपुत कहा जाता है असम में इसका नाम ब्रंपुत नदी पढ़ जाता है असम में सुबन सीरी और मानस नदियां इससे मिलती है ये प्रमुख सहक नदियां है असम में जो ब्र ब्रंपुत नदी के किनारे ही स्थित हैं इसके अलामा इस नदी की जो सहाइक नदियां हैं पगला दिया धनसीरी जीया भरेली पूली माथी धनस्री ये सभी भी सहाइक नदियां हैं ब्रंपुत की छोटी छोटी नदियां हैं ब्रंपुत नदी असंप के बाद जो है फिर ब अब हमको पढ़ना होगा गंगा नदी के बारे में तो गंगा नदी कहां से निकलती है उत्राखंड में ध्यान रखेगा गंगोत्री हिम्नद है उत्राखंड में गंगोत्री नामक हिम्नद है वहाँ पे गोमुक नामक स्थान है गोमुक नामक स्थान से गंगा नदी नहीं न कलती है ध्यान रखेगा गंगा की धारा रहती है उसको गंगा न करके भागी रथी नदी कहते हैं भागी रथी नदी आगे बढ़ करके अलक नंदा सोरी भागी रथी नदी देव प्रयाग में अलक नंदा नामक नदी से मिलती है अलक नंदा भागी रथी ये मिल करके इनकी जो सेयुक्त धारा है ये देव प्रियाग में मिलती है और यहाँ पर गंगा नाम से इनको जनायाता है ध्यान रखेगा देव प्रियाग में अलक नंदा भागी रती से मिलती है जहां इनको गंगा के नाम से जनायाता है अलक नंदा नदी का जो स्रोत है वो बद्री नाथ के पास सतो पंथ ग्लेशियर है तो भागी रती नदी गोमुख से निकलती है गंगा नदी कहलती है इतना याद रहेगा आपको यहीं से उत्रा खंड सही यमनुत्री नामक हिमनद है वहां से गंगा की सबसे बड़ी सबसे लंबी सहीक नदी यमना नदी निकलती है जो इलहाबाद के प्रियाग में गंगा से किस तरफ से दाहिनी तरफ से मिलती है गंगा इस तरफ प्रवाइट हो रही है तो अगर आप अ कौन-कौन से नदियां दाहिए तरफ से मिल रही हैं अकसर प्रश्म भी पूछा जाता है। तो यमुना जो है, सबसे लंबी सहक नदिय गंगा की और ये इलहाबाद के संगम में यहां गंगा से मिलती हैं इसी करण इसका पटना, इलहाबाद, हरिद्वार ये सभी प्रमुक शहर हैं जो गंगा नदी के किनारे इस्थित हैं गंगा नदी अब जब बात हो रही है थोड़ी सी तो भारत की भी बात कर लेंगे आप लोगों को याद रहेगा देखें गंगा नदी की जो सहक नदियां हैं यमना नदी तो चलिए दाहिनी तरफ पहले बाई तरफ की नदियों की बात कर लेंगे ये राम गंगा नदी है जो गंगा से मिल रही है बाई तरफ फिर गोमती नदी फिर घागरा नदी फिर गंडक नदी फिर कोसी नदी और अंत में सबसे लाश्ट में सबसे पूर में कौन सी नदी म सबसे पहले हम बात करेंगे यमना नदी की यमना नदी की भी सहग नदीयां है कुछ। चंबल, बेतवा, केन ये सभी तीनो नदीयां किसकी सहग नदीयां हैं। यमना की सहग नदीयां हैं। ये गंगा में डारेक्ट नहीं मिलती हैं ध्यान रखेगा। गंगाम डारेक्ट मिलती है यमुना, सोन, यमुना, सोन और टोन्स, इसके पहले टोन्स, यमुना, टोन्स और सोन नदियां ये सबी गंगा की साहिक नदियां हैं जो दाहिनी दिशा से आकर कर गंगा से मिलती हैं, बाकी इन नदियों नदी तंते के बारे में जानकारी एच ज बात बता रहे थे गंगा नदी तंद की बात कर रहे थे गंगा नदी जब पश्चिम बंगाल में प्रवेश करती है तो दो भागों बढ़ जाती है एक भाग हुगली कहलाता है क्या कहलाता है हुगली और दूसरा भाग ये बंगला देश में प्रवेश कर जाता है जिसको बं पूत नदिया जमुना नदी का साथ मिलता है और जमुना नदी के साथ मिलते ही गंगा को यहाँ पर गंगा के नाम से जान करके पदमा के नाम से जानते हैं किस नाम से पदमा तो गंगा और जमुना की सेयुक्त धारा जो बंगला देश में प्रवेश करती है जो मिलती है मेगना के नाम से जानने लगते हैं और यही मेगना नदी जाकर के बंगाल की खाड़ी में गरती है जहां पे ब्रमपुत गंगा बंपुत का डेल्टा जो कि संसार का सबसे बड़ा डेल्टा है उसका निर्माड होता है जिसको सुंदर वन डेल्टा के नाम से भी जानते हैं ग जाद रहेगा वेश्ट मंगाल में दो धाराएं हो जाती है एक हुगली वही हुगली नदी जिसके किनारे कलकत्ता शहर इस्थित है पश्चिम मंगाल की राजधानी और हुगली ये पश्चिम मंगाल में ही बंगाल की खाड़ी में जाकर के गिर जाती है लेकिन इसकी एक रा किरती है इतनी बाते हैं गंगा नदीतन के बारे में एशिया में पांच दोस्तों एक महत्पूर्ण पडोसी है हमारा पाकिस्तान को नहरों का देश कहते हैं क्योंकि यहां वारिस और इस नहीं होती लेकिन सिचाई की बहुत व्योस्ता किया इसने सिंदुगाटी सब्विता स सिंदु नदी और सिंदु नदी उटतन्त्र की जो नदियां हैं इन से काट काट के इसने खुब नहरे बना दी हैं तो नहरों का जाल उत्तरी पश्चमी सीमा प्रांत में स्वात घाटी और वजीरिस्तान इस्तित है जैसे कि हमारे हाँ कश्मीर है उसी तरह स्वात घाटी और वजीरिस्तान का जो प्रदेश है वो पाकिस्तान का स्वर कहा जाता है लेकिन तालीबान नामक आतंगवादी संग्ठन की मौजूद पाकिस्तान में चीन ने चस्मा दो चस्मा तीन नमक परमाण औरुजा सेंत्र हैं पाकिस्तान में पाकिस्तान की राजधानी इसलामाबाद है उत्तर में स्थित है इसका सबसे महत्पूर्ण सहर कराची है जो की एक बंदरगा भी है ठीक है एक अन्य महत्पूर्ण हमारा पडोसी है शिलंका शिलंका की राजधानी जैवर्धनेपूर कोटे यह उसकी राजधानी है और ये आर्थिक राजधानी भी शिलंका का मनायाता है। शिलंका भारती वुभाग से पाक की जलसंधी के द्वारा अलग होता है। शिलंका में एक महत्पूर नदी बहती है महावेली गंगा जो शिलंका की सबसे वड़ी नदी है। इसकी दो सहयक नदियां है यान नदी और अरूबी नदी याद रखेगा अरूबी नदी और यान नदी ये शिलंका में महावेली गंगा जो नदी है उसकी सहयक नदियां है। मननार की खाडी में काफी मोती प्राप्त किया जाता है जिसके करन शिलंका को पूरुका मोती भी कहा जाता है मननारी खाडी से मोती निकाला जाता है जिसके करन पूरुका मोती भी कहा जाता है शिलंका को शिलंका में नदियों की पूछा जाता है कि नदियों की कहां पर अपवा की अरी पणाली पाई जाती है तो शिलंका में जो नदियां बहती है अपवा की अरी पणाली पाई जाती है कोलंबो जो है सबसे बड़ा बंदरगा है जैसा मैंने कहा आर्थिक नगरी है ये कुलंबो केलानी नदी के तड़ परिस्तित है केलानी नदी के तड़ परिस्तित है शिलंका की सबसे उची चोटी है पिथुरा लागला पिथुरा लागला ये सबसे उची चोटी है शिलंका की शिलंका में आदम का शिखर इस्तित है आदम शिखर इस्तित है जो काफी पवित्र माना जाता है श्रिलंका में इसकी पूजा पाठ होती है लोग काफी धार्मिक रूप से जुड़े हुए हैं इस शिखर से आदम शिखर से अभी हाली में एक्जाम में आपके सकोतरादीब के बारे में पूछा गया था सकोतरादीब के बारे में पूछा था सोरी अभी मैं दूसरा प्रश्ट बोल रहा था सकोतरादीब के बारे में पूछा था यह यमन के एरिया में आता है अधन की खाड़ी मिस्ते थे सकोतरादीब और ये यमन के अधिकार शेत्र में आता है सगोतरादीप किसका दीप है यमन का है ऐसा लगता है काफी लोगोंने ओमान लगा दिया था लेकिन ये यमन का है साफ साफ लिखा भी होगा है देख लेजए अब हम बात करेंगे एशिया के बहुत ही महत्पूर्ण शेत्र के वारे में मध्धेशिया के वारे में मध्धेशिया जो है ये काफी दुर्गम शेत्र है ये बहुत ही दुर्गम शेत्र है मध्धेशिया की जो परिभाशा दी आती है उसमें किवल पांच ही देश हैं जो सब तरह की परिभाशा में खरे उतरते हैं ये पास देश आपको सामने दिख रहे हैं कजाकस्तान, तुर्कमेनिस्तान, उजबेकिस्तान, तजाकिस्तान और किर्गिस्तान ये पास देश हर तरह की परिभाशा में ये आते हैं मदेशिया के हलां कि چین का कुछ भाग अफगानिस्टान पाकुछ भाग और मंगोलिया का भी कुछ भाग इसके अंतरगत माना आ जाता है लेकिन यह 5 देस पके हैं कि 5 देस इसमें आते हैं कजाकिस्तान की राज़णी इनकी राज़धानी याद रखेगा पहले अस्ताना थी लेकिन अभी नूर सुल्थान हो गई और कुमेन Mississippi बेकिस्तान की राज़धानी ताशकंद है इनका करम याद रखेगा इनका शेत्र भी याद रखेगा अकसर आता है तो ये प्रमुख नदियां है लेक बलखास यहां इस्तित है आपको पता है कजाकिस्तान में पूरी तरह से इस्तित है अरल सागर कजाकिस्तान और उजबेकिस्तान दोनों में इस्तित है अरल सागर कजाकिस्तान और उजबेकिस्तान दोनों में इस्तित है RLC इसका नाम दसल ये एक छोटी सी जील है एक समय ये कैस्पियन सागर के जैसी बड़ी जील हुआ करती थी इसमें दो प्रमुख नदियां जो इस शेत में बहने वाली हैं सीर दरिया और अमो दरिया इनका पानी इनका जल इसमें आता था लेकिन बाद में इनके जल को नियंतित कर दिया गया जिसके करन जील काकार लगातार छोटा होता गया और अभी भी लगातार छोटा होता जा रहा है इस मध्धेशियाई शेत्र में इस्टेपी नामक घास का मुलायम मैदान पाया जाता है बड़े-बड़े मैदान पाया जाते हैं इस्टेपी नामक हलाकि यहां मरुस्तली शेत्र भी काफी है सबसे महत्पूर्ण मरस्तली शेत्र जो है काराकुम, कजिलकुम और तकला माकन मरस्तल है कारा का मरस्तल ये तुर्कमेनिस्तान में इस्तित है तुर्कमेनिस्तान में फैला हुआ है मैकस्वम इसका पार तुर्कमेनिस्तान में आता है ठीक है इसके पूरों में तुर्कमेनिस्तान के पश्चिम में कैस्पियन सी इस्थ है कैस्पियन सागर आपको मैंने बताया था कि तारीख से याद रखिएगा कैस्पियन सागर के जो किनारे इस्थे देश है तीज से तुर्कमेनिस्तान ए से अजर्बेजान ठीक है अजर्बेजान आर से रसिया, आई से इरान और के से कजाकिस्तान ये देश कहां इस्थित है? कैस्पियं सागर के तटपे इस्थित देश है इनका नाम आप याद रखेगा अजर्बैजान में इस्थित बाकु जो शहर है ये तेल उत्पादन के लिए प्रसिध है तो तेल संसाधनों के लिए पूरे विश्वें प्रसिध है बाकु नामक शेत्र नाम याद रखेगा और बाकु अजर्बैजान की राजधानी भी है याद रखेगा अरलसी जैसा कि मैंने बताया अक्सर पूस्ता है कज उस से याद रखेगा या के यू से याद रखेगा कजाकिस्तान उजबैकिस्तान में इस्तित है लेक बलखास ये भी एक जील है महतपूर्ण कजाकिस्तान में पूरी तरीके से इस्तित है यहां महतपूर्ण मरुस्तल है जैसा कि मैंने बताया तुर्कमेनिस्तान में मुक्यता फैला हुआ काराकमरस्थल इसी तरह कजिलकुमरस्थल काराकम के उत्तरपूर में कजिलकुमरस्थल है जो की उजबेकिस्तान और कजाकिस्तान में मुक्यता फैला हुआ है कजाकिस्तान उजबेकिस्तान तुर्कमेनिस्तान में भी है कजिलकुम मरुस्थल इसके लावा तीसरा जो प्रमुक मरुस्थल है तकला माकन मरुस्थल तकला माकन मरुस्थल ये मुख्यत चाइना में स्थित है चीन के उत्तर में तकला माकन मरुस्थल जिंजियांग परांत है चीन का वहां परिस्थित है लगबख 70 प्रिस्ट एरिया तकलामाकर मरुस्थल का चीन में पढ़ता है बाकी कुछ एरिया इसका कजाकिस्तान में, किर्गिस्तान में और तजाकिस्तान में भी पढ़ता है इन देशों में कुछ एरिया इनका पढ़ता है मंगोलिया का आपको पता है कि गोबी मरुस्थल यहां परिस्थित है बड़ा मरुस्थल है ठीक है अल्टाई माउंटेन यहां परिस्थित है और अल्टाई माउंटेन के दक्षिन में एक महत्पूर्ण परवतमाला तियान शान तियान शान परवतमाला इस्तित है ये तियान शान जो परवतमाला है यहां से एक जील निकलती है इसक जील इसक कुल जील या इसक जील महतपूर जील है एक्जाम के पॉइंट आफ यू से इसके अलावा सिर दरिया, इली और तारीम नामक नदियां भी तियान शान परवतमाला से निकलती है तियान शान परवतमाला कजाकिस्तान, करगिस्तान और चीन में ये परवतमाला विक्सित है गोबी मरिस्थल का जो विस्तार शेतर है वो चीन और मंगोलिया दोनों में है याद रखे है का गोबी मरुस्तल चीन तक फैला हुआ है गोबी का पठार तक्षिन पूर्वी एशियाई देशों का ध्यन बहुत महत्पूर्ण है तक्षिन पूर्वी एशियाई देश में म्यामार एक महत्पूर्ण देश है म्यामार दोस्तों इसको स्वन पैगोडा का देश कहा जाता है निया पीटाओ इसकी राजधानी है मांडले शहर इरावदी नदी पे इस्तित है मांडले शहर उसता है किस नदी पे इरावदी नदी को इसकी जीवन रेखा कहा जाता है क्योंकि इसकी अर्थव्योस्ता इरावदी नदी के सहारे इस्तित है चावल की खेती यहाँ पर काफी होती है सुदूर, पूरुका, चावल का कटोरा इसलिए मयामार को कहा जाता है अराकान योमा जो हिमाले परवत का विस्तार है पूर्वी विस्तार है वो यहीं पर इस्थित है, म्यामार और भारत की सीमा बनाता है यहीं पर खाराबो राजी, खाराबो राजी नामक सर्वो चोटी इस्थित है आराकान योमा परवत शेंडी का ही भाग है, खाराबो राजी यह सर्वो चोटी है म्यामार में इस्थित दोस्तों दक्षिन पूर्वी एशियाई जो देश है ये प्रजाती रूप से चीन के काफी नजदीक है लेकिन सांस्तिक रूप से अगर देखें तो भारत से काफी मेल खाते है मेकांग नदी दक्षिन पूर्वी एशिया का डेन्यूब या दक्षिन पूर्वी एशिया का गंगा कहा जाता है मेकांग नदी को जिसके बारे मैंने सुरुवात में चर्शा की मेकांग नदी की जो सहक नदियां है रिड नदी, इरावधी नदी, सालवी नदी और मीनाम नदी मीनाम नदी के साथ ही मिलकर के मेकांग बहुत बड़ा डिल्टा बनाती है कहां पर बनाती है वियतनाम के दक्षिन या कमबोडिया के दक्षिन में दक्षिनी कमबोडिया दक्षिनी वेतनाम के पास दक्षिन चीन सागर में मीनाम और मेकांग डेल्टा बनता है ये मीनाम नदी मेकांग की सहक नदी है इसलिए इसको कभी कभी मेकांग डेल्टा की अकेले रूप में जैसा कि एक्जाम में पूछा गया था मेकांग डेल्टा के रूप में भी जाना जाता है इनकी राजधानियों को आप जरूर याद रखेगा म्यामार की राजधानी नियापीटाओ थाइलेंड की राजधानी बैंकोक वियतनाम की राजधानी हनोई लाओस की राजधानी वियंतियान कमबोडिया के राधधानी नौम पेन वियत नाम के राधधानी तो आपने देखा ही हनोई तो इन सभी राधधानियों को याद रखना है मलेशिया के राधधानी कोरालंपूर है मलेशिया दो भागों में भाजित है दो छेत रहें इसके मलेशिया के एक मलाया प्राय दीप है और दूसरा ये उत्तरी भाग जो बोर्नियो दीप का उत्तरी भाग है ये मलेशिया के इंतर गताता है उत्तर पूरी भाग बुरुनेई के शेत्र में आता है और दक्षिनी जो बड़ा भाग है वो इंडोनेशिया के शेत्र में आता है किस दीप का? बोर्निय दीप का स्वाओ चाइना सी में दो प्रमुख आइसलेंड इस दिथ थे हैं पारसल आइसलेंड और इस्पाइटली आइसलेंड जिसको लेकर अक्सर यहां के जो किनारे इस देश हैं और चाइना में विवाद होता रहता है इंडोनेशिया के आसपास के जो दीव समू है, इंडोनेशिया हो गया, मलेशिया हो गया, फिलिपिन्स हो गया, जापान हो गया, कोरिया ही दीव हो गया, इन सब को पूरवी दीव समू कहते हैं, इसका आकार धनुशा का आ रहे हैं, धनुश के आकार में ये विस्तित है, इस आयता है इसमें मलेशिया जो आप देख रहे हैं मलेशिया सुरी फिल्लिपइंस दीप समूँ इसमें बहुत सारे दीप्स हैं लेकिन जो तीन महत्पुर्ण काफी आप चर्चा में राता हो, मार्सल आइडलेंड इस्ते थे फिलिपिन्स के पूरवी तट्व या फिलिपिन्स सी में पास में ही मेरियना गर्थ इस्ते थे दुनिया का सबसे निचला अस्थान, मेरियना गर्थ, सबसे गहरा गर्थ ये प्रशान महासागर में गर्तिस्तित है 11,033 मीटर लगबग इसकी गहराई है एक महत्पुन बात मैं बताना जो भूल गया आपको मलेशिया जैसा कि नहीं बताया ये दो प्रमुक शेत्र मलेशिया में आते हैं एक मलेशिया प्रादिप और दूसरा जो बोर्नियों का उत्तरी शेत्र है ये मलेशिया में आते हैं मलेशिया की राजधनी कौलालंपुर ये मलेशिया प्रादिप में इस्तित है मलेशिया प्रादिप और इंडोनेशिया जो दिपसमू है उसके बीच में मलक का जल्डमरूमत देस्तित है ये बहुत ही सामरिक महत्तों का जल्डमरूमत है वरतमान में भारत के लिए इसका महत्त और ज्यादा बढ़ गया है कारण है कि ये प्रशाद महासागर और हिंद महासागर को जोडने वाला जलसंदी है तो ये जलसंधी, मलका जलसंधी किसको जोड़תी है? प्रशान महासागर और हिंद महासागर को इसलिए इसका आर्थिक और सामरिक महत्व और ज़्यादा बढ़ जाता है भविश्य में मलका जो जलसंधी है वो वैश्विक रेंटनिती और विदेश नित भी बहुत महत्वूर्ण भूमिका निभाने वाली है वरत्मान में भी निभा रही है लेकिन आने वाले समय में इसका महत्व बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा क्योंकि हिंद महाशागर और प्रशांद महासागर को ये जल संधी जोडती है तो किसके किसके बीच है पूछ सकता है तो सुमात्रा जो दीप है इंडोनेशिया का और मलाया प्रायदीप के बीच में इस्तित है ये जल्ड़ मुबध्य इन दोनों को भूभागों को अलग करता है किसको जोडता है इन महासागर और परशान महासागर को जोडता है अभी हाली में परिक्षाम पूछा गया था कि कौन कौन से दीप किस करम में है करम में लगाने को आया था इंडोनेशिया के जो दीप थे तो प्रमुके सबसे उत्तर में सुमात्रा दीप है इसके बाद आपका जावा दीप आता है ठीक है इसके दक्षिन में जावा दीप है जावा दीप के दक्षिन में ये बहुत छोटा सा दीप आपको दिखाई पड़ रहा होगा ये बाली दीप है ये कौन सा दीप है बाली दीप तो सुमात्रा जावा उसके बाद बाली दीप ठीक दक्षिन में और अधिक दक्षिन में जाएंगे तो लोबोग दीप आता है कौन सा लोबोग दीप ये लोबोग दीप है इसी करम में पूछा गया था तो याद रखे हाला कि दीप तो 13,000 है लगबग तो इतना जाद नहीं पूछेगा जो मेन मेन है तो सुमात्रा याद रखेएगा सुमात्रा के दक्षिन में जावा आएगा जावा के दक्षिन में बाली दीप आएगा महत्पूर्ण है ये ठीक है उसके बाद लोबोग दीप आएगा लोबोग दीप के बाद सुमबावा दीप को मोडो दीप फ्लोर्स दीप ये सबी डक्षिन में आप चलते चले जाएंगे और उसके बाद तीमोर लेस्टे आता है जिसकी राजधानी दिल्ली है दिल्ली वो नहीं नहीं दिल्ली वाली तीमोर लेस्टे एक देश है जिसकी राजधानी दिल्ली है इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि अगर पूछ लेगा ये तिमॉर लेस्टे जो कंट्री है देख रहे हैं इसकी राज़ानी दिली है तो कभी कोई पूछ लेगा दिली को मिलान करने के लिए आएगा तिमोर लेस्टे की राजधानी दिली तो आप लोग याद रखेगा कि तिमोर लेस्टे की राजधानी दिली नहीं दिली है इसके लावा बोर्नियो जो ये दीप है इसमें तीन देशों का हमने बताया अधिकार है एक तो मलेशिया का, दूसरा ब्रुनुएई का तीसरा इंडोनेशिया का इंडोनेशिया का मैकसिम जो छेत रहे इसका इंडोनेशिया के अंदर गती आता है बोर्णियो दीप में ही नई राजधानी जो इंडोनेशिया की है काली मंतान इसी में इस्ते थे पुरानी राजधानी जो जकार्ता थी वो जावा दीप इस्ते थी ठीक है उत्तर में उत्री जावा में इस्ते थी अभी जो नई राज़दानी है काली मंतन इंडोनेशिया में ये बोर्णियो दीप में इस्ते थे ये इरियन जाया आपको बताया कि जो पपूआ नियुगनी दीप है दो भागों में भाजित है जो पूर्वी भाग है वो पपुआ न्यूगिनी कंट्री है जो की ओशीनिया मादीप में स्थित है यह जो पूर्वी भाग है इंडोनेशिया के अधिकारश्यत में आता है इसी को यहां पर क्या लिखा है इरियन जाया इरियन जाया, इसको इरियन जाया के रूप में भी जानते हैं तो कभी आपसे न्यूगिनी दीप न देकर न्यूगिनिया दीप न देकर इरियन जाया दे दे तो ध्यान रखेगा ये इंडोनेशिया के अधिकार में जो न्यूगिनी दीप का भागाता है इरियन जया के नाम से जना जाता है एक और प्रमुख जलसंदी है सुन्डा जलसंदी याद रखेगा सुन्डा जलसंदी ये सुमात्रा और जावा दीपों को विभाजित करती है सुमात्रा और जावा दीपों को कौन सी जलसंदी विभाजित कर रही है सुन्डा जलसंदी, सुमात्रा और जावा दीपों को विभाजित कर रही है इसके लावा ये सुन्डा जो जलसंदी है, जावा सागर आप देख रहे हैं जावा सागर को हिंद महा सागर से जोडती है, प्रमुख जलसंदी है मकासार जलसंदी आपको दिख रही होगी बोर्णियों के दक्षिन पर्षिम में मकासार जलसंदी दक्षिन पूर में ये मकासार जलसंदी किसको अलग कर रही है बोर्णियो दीप को और सुलावेसिय दीप सुलावेसी दीप बोर्नियो दीप का जो इंडोनेशिया ही शेत्र है और सुलावेसी दीप ये तो इंडोनेशिया का ही दीप है इन दोनों को अलग करने वाली जलसंदी कोन है? मकासार जलसंदी है एक बात ध्यान दिजेगा बाली दीप और लॉंबोग दीप इसके बीच से होती ही एक कालपनिक रेखा खीची गई है एक बिटिस अधिकारी प्रकितिवादी था उसके द्वारा ठीक है ये रेखा सुलावेसी दीप और बोर्नियो दीप के बीच से गुजरती हुई फिलिपिन्स के मिंडनाओ तक चली आती है इसको वालेस लाइन कहते हैं ध्यान रखेगा इसको क्या कहते हैं वालेस लाइन कहते हैं तो वालेस लाइन क्या करती है आस्टेलिया और दक्षिन पूर्वी एशिया ये जीवों को चित्त करती है जो जियू जन्तु हैं यहाँ पे और जो वनस्पत्ती उनको विभाजित करने वाली रेखा इसको क्या कहते हैं वालेस लाइन कहते हैं कहां से गुजरती है पूछ सकता है कभी मान लीजे एक्जाम में तो आपके लिए नई जानकारी होगी है अल्फेड रसल वालेस नाम था जिन्होंने यह काल्पनिक रेखा की थी इस लिए उनका नाम इस रेखा का नाम वालेस लाइन के रूप है उनके नाम पे वालेस लाइन पड़ गया ठीक है उधारन सरूप जो वेलेस रेखा है इसके पूर्व की तरफ कंगारू पाये जाते है और पश्चिम की तरफ दुख्ध धारी पसू जो दुख्ध देने वाले दूद देने वाले पसू है वो पाये जाते है तो इस तरह से पस्पक्षियों और वनिस्पतियों का विवाजन इस रेखा के माध्यम से किया गया है वैलेस के दौरा इसका नाम वैलेस लाइन या वालेस लाइन है अब जापान के पास का सागर जापान है ये जापान के दीप है जापान में लगबग चार हजार के आसपास दीप है लेकिन चार बड़े दीप है इनका क्रम पूछ लेता है सबसे उत्तर में होकैडू है फिर होंशू है फिर शीकोकू हर फिर क्यूशू है ठीक है होकैडू फ फिर शीकोकू और लाष्ट में क्यूशू दीप इन चारों में जो सबसे बड़ा दीप है दूसरे नमबर का हुन्शू दीप है ये इन चारों दीपों में सबसे बड़ा दीप है इसी दीप पे जापान का जो जापान की राजधानी है टोक्यो इस्ते थे जापान का सबसे ब बड़ा मैदान कौंटो वो भी इसी दीप पर इस्तित है होन्शू दीप पर ही इस्तित है बाकी के जो दीप हैं नीचे वाले अर्थाद शीकोकू और क्यूशू इसमें दो प्रमुख शहर इस्तित हैं वही प्रमुख शहर जहां पे परमाण हमला किया था अमेरिका ने तो श शिकोकू दीप पे हिरोशिमा और क्यूशु दीप पे नागासा की शहर इस्थे थे जापान को दोस्तों पूरू का ग्रेट बिटेन, निपपन, सूर्योदय का देश, फूलों का देश या सुकुमार देश के रूप में भी जाना याता है ठीके जापान का सबसे बड़ा मैदान मैंने बताया क्वांटो है जो की होशो दीपे स्ते थे टोकियो याको हमा यह विश्व का सबसे बड़ा नगरी समुदाय है टोक्यो या कोहमा यहाँ पे कार और ट्रक का व्रिहत मात्रा में निर्माण होता है जापान का उसाका शहर पूरु का मैंचेस्टर कहा जाता है जापान के अन्य प्रमुख औद्योगिक शहर यवाटा, नागोया, कोबे ये सभी अन्य प्रमुख ओद्योगिक शहर जापान में जो इस्तित हैं जो परिख्षा में आपके जवरी हैं जानने माल दिव, दीपी देश ये भी है, राजधानी माले है लक्षदीब के मिनिकाय नामक जो दीब है लक्षदीब का मिनिकाय दीब है मिनकाय दीब से 8 डिग्री चैनल 8 डिग्री चैनल इसको अलग करती है मिनकाय दीब से, लक्षदीब का जो मिनकाय दीब है वो माल दीब को 8 डिग्री चैनल अलग करती है ठीक है, 8 डिग्री चैनल किसको किसको अलग कर रही है मालदीव को और मिनिकायदीव को या फिर लक्षदीव भी आएगा तो वो भी सही है क्योंकि मिनिकायदीव लक्षदीव का ही एक दीव है अब अरब प्राइदीव के देशों को देखते हैं जो सबसे महत्पुन और यही छूटा हुआ हिस्सा है आपका सौधी अरब अरब प्राइदीव का आप देखेंगे सबसे बड़ा विश्व का प्राइदीव है अरब प्राइदीव इसका असी प्रतिशत हिस्से पे सौधी अरब अकेले यह देश फैला हुआ है तो सबसे वड़ा इस प्राइदीब का देश कौन है? सौधी अरब है? सौधी अरब की राजधानी रियाद है क्या है? रियाद है सौधी अरब के दक्षण में दोस्तों रबल खाली मरुस्थल विश्व का सबसे वड़ा रेतीला मरुस्थल है सौधी अरब के दक्षणी भाग में इस्थित रबलखाली मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा रेतीला मरुस्थल है ध्यान न कहेगा रेतीला मरुस्थल है विश्व का सबसे बड़ा रेतीला मरुस्थल है विश्व का सबसे बड़ा जवाब देंगे, किस महादीप में है अन्य प्रभकु मरुस्थल जो इस्थित है सौधी अरब में अल नफद मरुस्थल, सौधी अरब के उत्तर में इस्थित है, अल नफद मरुस्थल, ठीक है यह मक्का जो पवित्र शहर है मक्का जाने के लिए जद्दा में हवाई अड़ा और बंदरगा दोनों इस्तित हैं तो जद्दा को मक्का का द्वार कहा जाता है जद्दा को मक्का का द्वार कहा जाता है यहाँ पे बंदरगा और हवाई अड़ा इस्तित हैं ध्यान रखेगा जद्दा में बंदरगा भी है हवायड़ा भी है इसके लामा एक और महत्पूर्ण देश है साथ सौदी अरब के लामा सेयुक्त अरब अमीरात ये साथ प्रमुक अमीरातों से मिलकर बना हुआ है सेयुक्त अरब अमीरात ये साथ अमीरातों से मिलकर बना हुआ है इसकी राजदानी अबूधाबी है ये साथ जो अमीरात हैं अबूधाबी, दुबई, बाराज हो, शाराज हो, अलाइन, रास अल, खवामिक, आजमान और हुजीरा जिनमें अक्सर आप नाम सुनते होंगे तीन का, अबूधाबी, दुबई और शार जहां का ये तीन नाम आपको अक्सर इसलिए सुनाई पढ़ते होंगे क्योंकि यहां पर क्रिकेट अक्सर आपको देखने को मिलता है तीक है, इसलिए चर्चा में रहते हैं बाकी अलाइन, रासल खामिक, आजमान, हुजीराह इनके नाम आपको कम सुनने को मिलते होंगे ये साथ अमिरातों का देश है, सैयुकत अरब अमिरात जिसके राजधानी अबुदार भी है लाल सागर, एशिया को अफरीका से अलग कर रहा है ये साओधी अरब के किस तरफ इस्तित है, पश्यम में इस्तित है साओधी अरब के दक्षिन में यमन, नामक देश इस्तित है यमन की राजधानी है सना, यमन की राजधानी क्या है, सना या साना ये एक परवती देश है, परवतों से ढखा हुआ देश है अदन नामक एक बंदरगा, यहाँ पर बहुत प्रसिद्ध है बंदरगा ये अदन बंदरगाह इसी के नाम से इसके दक्षिन में जो खाड़ी है समुद्री खाड़ी इसको अदन की खाड़ी के नाम से जाना जाता है इसको अदन की खाड़ी के नाम से जाना जाता है यमन में ही वादी ए दहर वादी ए दहर वादी ए दहर नामक एक बहुती भैंकर ज्वाला मुखी इस्तित है बहुती भैंकर ज्वाला मुखी डॉट कहते हैं उसको ज्वाला मुखी डॉट कहां इस्तित है वादिय दहर तो यमन में ही इस्तित है यमन जो है जीबूती से जीबूती आप देख रहे हैं अफ्रीका का जीबूती जीबूती से बाब अल मंडेब नाम याद रखेगा बाब अल मंडेब जलसंदी से अलग होता है तो यमन अफ्रीकी देश जीबूती से बाब अल मंडेब नामक जलसंदी से अलग होता है ठीक है अदन बंदरगा जिसको चुकि यमन परवती देश है समुद्र के किनारे पिस्तित है इसलिए अरब देशों में सरवाधिक अगर वर्षा किसी देश में होती है तो यमन में होती है ये स्टेट्मेंट याद रखेगा PCS में साइद यहीं से प्रशन भी आया था ये लाल सागर है बाबल मंडेव यहाँ पर है अदन की खाडी को लाल सागर से ये जोडता है और किसको अलग करता है जीबूती को यमन से अलग करता है ठीक है यमन के पूर में उमान नमक देश इस्तित है उमान की राजजनी मसकट है उमान में एक महत्पूर बंदरगा है अकाबा बंदरगा क्या अकाबा बंदरगा उमान के पास उमान की खाडी इस्तित है उमान के आप उत्तरपूर में देखें उमान की खाडी इस्तित है उमान की खाडी और फारस की खाडी यहाँ फारस की खाडी है के बीच एक जलसंदी है इसको हारमुज जल्डवरुमध या जलसंदी कहते है तो हारमुज जलसंदी क्या करती है किसको जोडती है ओमान की खाड़ी को और फारस की खाड़ी को जोडती है हारमुज जलसंदी किसे जोडती है हारमुज जलसंदी फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ती है फारस के खाड़ी के तट पर जो देश स्थित हैं उसका हमने आपको बताया था Q-Box से याद रखेगा Q-Box, I-I, Q-Box C Q से कतर, U से UA, B से बहरीन, O से ओमान, K से कुएत, A से सौधी अरब Q-Box से याद रखेगा फारस, खाड़ी, इर्द, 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 बहरीन, कतर, कुवैत, से हुकतर, अमीराथ, ओमान, और सौधी अरब ये देश स्थित हैं Q-Box से हमेशा याद रहेगा आपको कतर, कतर की राजधानी दोहा है कुवैत की राजधानी कुवै सिटी है ये फारस की खाड़ी के उत्तर में स्थित है यहीं पर कुवैत में ही बुर्धान पहाड़ी या बरगान पहाड़ी स्थित है जो कि अगर अकेले किसी भंडार शेत को देखा जाए तो विष्य का सबसे बड़ा तेल भंडार वाला शेतर बुर्धान पहाड़ी या बरगान पहाड़ी स्थित है ठीक है कनक्यूज मत हो येगा ये एक ऐसा शेतर है अकेला शेतर जहांपर सबसे अदा पेटोलियम का भंडार पाया जाता है बरगान पहाड़ी कुएत में इस्तित है बहरीन की राजधानी मनामा है बहरीन की राजधानी मनामा है इरान की बात करें महतपूर देश से इरान की राजधानी है तहरान इरान कार्थ होता है आर्रियों का देश यहां पर दो प्रमुख मरुस्थल इस्तित हैं दस्ते लुट और दस्ते कबीर याद रखेगा दस्ते कबीर और दस्ते लुट यहाँ पे दो प्रमुख मरुस्तल इस्थित है यहाँ पे अलबुर्ज परवत पर सर्वो चचोटी इस्थित है देमा बंद याद रखेगा देमा बंद इस्थित है जो कि अलबुर्ज परवत क सर्वोच चोटी है एरान में अबादान नामक अस्थान को एरान के अबादान नामक अस्थान को तेल राजधानी के रूप में जाना जाता है तेल राजधानी के रूप में जाना जाता है इसके लाए यहां पे तेल के काफी भंडारन शेत रहें अक्सर एक्जाम में पूछ लेता है उनके नाम याद रखेगा लाली, करमशा, नफ्त साफिद, हफ्त केल, गच्छ सारन ये सभी तेल उत्पादन या तेल भंडारन शेत्र हैं जो की एरान में पाये जाते हैं इरान में अधिकतर जनसंख्या वाले जो छेत्र हैं दजला फरात जो नदियां हैं उनके डेल्टा में दजला फरात वही नदियां हैं टिग्रिस और यूफरेटस के नाम से भी इनको जानते हैं वर्तमान में टिग्रिस नदी और यूफरेटस नदी के नाम पे दजला फरात नदीयों को जाना जाता है तो चाहे दजला फरात आए या टिग्रिस यूफरेटस आए दोनों एक ही है वही दजला परात नदियां जिसके किनारे इराग की मेसोपुटामिया या सुरेमियन सुमेरियन सब्यता विक्सित हुई थी इसके डेल्टा में ही अधिकतर जनसंख्या निवास करती है इराग की राधानी बगदाद है इराग की राधानी बगदाद है बगदाद एक महत्पूर एतियासिक और पवित रस्थल है बगदाद जो है टिग्रिस नदी या दजला नदी के किनारे ही इस्थेत है ये टिग्रिस नदी के किनारे इस्थेत है सीरिया के राजधानी दमिस्क है अक्सर ये अशांत शित्र रहता है सीरिया वाला दमिश्च के इसकी राजधानी है तुर्की जैसा कि मैंने कहा यूरोप और एशिया दोनों में है इसका विस्तार लेकिन एशिया में लगबग 90 प्रत्यत तुर्की का छेत्र वस्तित है इस्तांबूल ये जो देश है इस्तांबूल जो शहर है तुर्की का ये यूरोप और एशिया दोनों फैला हुआ है काफी बड़ा शहर है सबसे बड़ा शहर है तुर्की का तुर्की की राजधानी अंकारा है दिख रहा है साफ साफ ठीक है काला सागर के तट पेस्तित देशों में से एक तुर्की भी है अलागी काला सागर के बारे विहत चर्चा हम यूरोप महादीप में करेंगे कौन-कौन से देश अवस्तित है ठीक है तो तुर्की को एशिया का प्रविश्दार भी द्वार भी कहते है तुर्की सबसे पूर्वी देश अगर कोई है एशिया का तो तुर्की है सबसे पशिमी देश है तुर्की एशिया का प्रवेश द्वार भी कहते है 98 प्रत्यत एशिया में स्थित है दो प्रत्यत यूरोप में स्थित है यूरोप पे जो आता है तुर्की के रास्ते आना उसके लिए सरल होता है इसलिए एशिया का प्रवेश द्वार इसको कहते हैं अगर यूरोप से एशिया में आना हो तो तुर्की मागे मतलब एशिया मागे तो एशिया का प्रवेश द्वार इसको कहते हैं राधानी अंकारा है महत्पूर पठार है अनातुलिया का पठार जो की पॉन्टिक और टारस पर्वर्वस स्रेड़ियों के मध्यधित है इसकी सर्वो चो टिओटि है माउंट अरारात यहां पर अंगोरा नामक बकरियां मिलती है जिनके उन को अंगोरा जिनके उन से अंगोरा नामक उत्पात प्राप्त किया जाता है अंगोरा उन प्राप्त किया जाता है जो कि काफी गर्म रखता है काफी प्रसिद्ध है अंगूरा उन किस से निकला जाता है अंगूरा बकरियों से और ये कहां पाये जाते हैं तुर्की में पाये जाते हैं माउंट अरारात के आसपास अनातुलिया के पठार के शेत्र के आसपास तुर्की में इजामेर की घाटी है जो की इसका प्रमुख औद्योगिक शेत्र है यहां अफीम का काफी उत्पादन होता है तर्की में इस्थित वान जील दुनिया की सबसे अधिक खारी जील है लोड़ी जील है सबसे अधिक लोड़तावली जील वान जील कहाँ परिस्थी थे तुरकी में इस प्राइदी पे करने देश तुर्टी ने गरिस्तित है जो समुद्र तल से लगबग 440 मीटर नीचे है दुनिया का सबसे निचला बिंदू कहा जाने वाला ये सागर है और खारे पानी की सबसे निचली जील भी इसको कहा जाता है क्या नाम है मृत सागर जार्डन का मृत सागर अकाबा बंदरगा ये जार्डन का सर्टमुक बंदरगा है अकाबा बंदरगा नाम याद रखेगा लेबनान की बात करें लेबनान में एक मायतपूर्ण देश है लेबनान को पूरु का सुर्जय लेंड भी कहते हैं भूमद सागरी जलवाई वाला देश है इसलिए घूमने घूमने के लिए काफी लोग यहां पर जाते हैं लेबनान की राज़ानी बेरूत है त्रिपोली और सिडोन इसके दो प्रमुख तेल शोधन के अंदर है एक और प्रमुख देश है साइप्रस एशियाई देश है लेकिन यह भूमद सागर में स्थित दीप है तो यहां की जलवाई भी भूमद सागरी है इसकी राज़ानी नीकोसिया है इसराइल की बात करें अक्सर चर्षा में रहने वाला विवादित देश तो जारडन, सीरिया, लेवनान और मिस्ट देख रहा है ना जारडन, सीरिया, लेवनान और अफरीका का एक देश मिस्ट इससे चारों तरब से यह लगा हुआ है इसराइल की राजधानी जो भारत द्वारा मानता प्राप्त है तेल अविव है लेकिन इसराइल ये रुस्लम को अपनी राजधानी बताता है 1967 इस भी में अरब जो कंट्रीज हैं उन्होंने इसराइल के खिलाफ यद्द छेड़ दिया था लेकिन इसराइल का इसमें इसराइल विजेता रहा अरब देश पराजित हो गया तो इसराइल ने मिस्र से सिनाई प्राइदी सीरिया से गोलन जो पहाडिया है गोलन हाइट से और जॉर्डन से वेश्ट बैंक छीन लिया उस पर कबजा कर लिया इसी उद्ध में 1978 के आज़ पास मिस्र ने इसराइल को मानता प्रदान कर दी ऐसा करने पर इसराइल खुश हो गया और उसने सीनाई जो प्राइदीप हासिल कर लिया था उसको मिस्र को वापस सौप दिया जो की स्वेज नहर का ही एक भाग था यरुशलम जो की मानता देता है इसको इसराइल अपनी राजधानी के रूप में एक महत्पूर्ण शहर है यरुशलम तीनों ही प्रमुख धर्मों इसलाम, यहुदी और इसाई धर्म तीनों का पवित रस्थल है फिलिस्तीन के साथ इस जगों के लेकर के विवाद रहता है फिलिस्तीन इसराइल का ही एक स्वायत तसासी प्रदेश है लेकिन अपने आपको एक देश मानता है भारत फिलिस्तीन और इसराइल से एक देश के रूप में ही संबंदस थापित किये हुए है ये भारत की विदेश नितिकी सफलता है मुकिता फिलिस्तीन के साथ और इसराइल का जो विवाद है वेश्ट बैंक और गाजा पट्टी को लेकर है फिलिस्तीन की राजधानी के रूप में राम अल्ला को मानता प्राप्त होई है फिलिस्तीन को अगर जो भी देश एक देश के रूप में मानता देते हैं वो राम अल्ला को इसकी राजधानी के रूप में पहचान देते हैं फिलिस्तीन देश के रूप में उसकी राजधानी के रूप में राम अल्ला को I think कुछ छूटा नहीं होगा जितनी चीजें हो सकती थी हम नेपाल भूटान तो चर्चा नहीं किया नेपाल दोस्तों नेपाल की राज़नी काटमंडू है ये हिमाले से हिमाले परवती शेतर है हिमाले से गिरा हुआ अंतस्त राज है मतलब भारत और चीन के बीच इस्तित राज है ऐसे राज्यों को बफर इस्टेट कहते हैं मद्ध हिमाले जो है उसको यहाँ पर महा भारत शेड़ी गरूप में जाना जाता है नेपाल में भारत के द्वारा विक्सित भारत की मदद से विक्सित एक नगर है विराट नगर इस विराट नगर एक मात्र अद्योगिक छेट गरूप में इसकी पहचान है नेपाल में तो नेपाल का एक मात अद्योगिक शहर क्या नाम है विराट नगर भूटान ये बात करें तो भूटान की राजधानी दोस्तो थिंपू है भारत का परमित्र राज है लैंड आफ थंडर वोल्ड भी इसको कहते है यहां की सबसे यहां का दो सबसे ऊचा सिखर है वो है कूला कांगडी कूला कांगडी बज जयान बौध धर्म के मानने वाले यहां पर ज़्यादा रहते हैं दो और महत्पूर्ण देश रह गए हैं कोरिया प्राइदीब के अर्थात उत्तर कोरिया और दक्षिन कोरिया महत्पूर्ण थें अभी छूट जाता तो यह होता कि इसमें बताया नहीं था तो उत्तर कोरिया दक्षिन कोरिया के मद्द्व सीमा जो विभाजित करती 38 डिग्री समाननता रेखा यह कोरियाई सैन विहिन छेत्र है यहाँ पर दोनों देशों की सेनाएं सैन विहिन कहने को हैं लेकिन यहाँ पर सबसे आदा सेनाएं यहीं पर मौझूद हैं पूरे विश्में अगर देखा जाए तो यह एक प्रकार से शांद छेत्र घोशित हुआ दक्षिंड कोरिया और उत्तर कोरिया के मद्ध समझोते का एक बिंदु है 38-वी समानंतर रेखा इसको जानते हैं उत्तर कोरिया उत्तर में स्थित है दक्षिंड कोरिया दक्षिंड में स्थित है इसमें कोई शक नहीं है उत्तर कुरिया की राध्धानी प्योंग याउंग है ताना शाही राजा है वहाँ का अमनोक नदी चीन की और उत्तर कुरिया की सीमा बनाती है कौन सी नदी अमनोक नदी वहीं रूस उत्तर पूर्वी जो रूस का भाग है और नार्थ कोरिया के बेच एक नदी बहती है तुमेन नदी तुमेन नदी ये इन दोनों को अलग करती है उत्तर कोरिया और रूस को अलग करती है इन दोनों की सीमा बनाती है तुमेन नदी अमनोग नदी चीन और नार्थ कोरिया की सीमा बनाती है तुमेन नदी नार्थ कोरिया और रूज की सीमा बनाती है ठीक है दक्षिन कोरिया की राज़ानी सियोल है सियोल एक विक्सित देश है विक्सित रास्टर है इसको शांद प्राता काल की भूम्भी का जाता है जेजु सबसे वड़ा दीप है दक्षिन कोरिया का क्या नाम है जेजु ये सबसे वड़ा दीप है दक्षिन कोरिया के दक्षिन में कोरिया जलसंदी और सुसीमा जलसंदी है जो जापान सागर को पूर्वी चीन सागर से जोड़ती है जापान सागर को पूर्वी चीन सागर स जोड़ती हैं बाकी सारी बातें होई गई है सुनारू जलसंदी यहोंशु और होकेडू जो दीप है जापान के उनके मद्धी स्थित है इसके लावा आमूर परवत आमूर नदी इसके बारें तो बताया आपको मंचूरिया का मैदान चीन में स्थित है महत्पूर्ण मैदान जापान के उत्तर में कुरिल दीव स्थित है कुरिल दीव स्थित है कुरिल दीव स्थित है जापान का अधिकार नहोकर रूस का अधिकार है ध्यान रखेगा ठीक है ठीक है आई थिंक कुछ बचा नहीं है जो बताये लाग हाला कि एस या बहुत ही ज़्यादा विस्तित है ये इतनी यदा information है कि कुछ नकुछ तो छूटा होगा लेकिन exam oriented सारी चीजे आपकी इसमें हमने cover करा दी है अभी हम यूरोप में आएंगे ये बहुत बड़ा information का sector है और यहां से बहुत सारे प्रशनाते हैं A.S.E.A. महादीब से इसलिए इसमें थोड़ा सा समय लगाया मैंने बाकी अन्य जो महादीब है उसमें इतना समय नहीं लगने वाला उसमें बहुत कम information है तो मिलते हैं NEST यूरोप महादीब के साथ बहुत बड़ धन्यवाद है